नमस्ते बच्चों, मेरा नाम है छाया प्रतिभा खिलवार। आप लोगों की Biology फैकल्टी स्वागत करती हूँ आपके Abhipsa एजुकेशन फॉर एक्सीलेंस पर। तो सबसे मैं पहले बताना चाहूँगी कि जनन जो होता है, अपने ही समान संतति को उत्पन्न करना, अपने ही जैसे संतति को उत्पन्न करना ही क्या कहलाता है बच्चों, जनन कहलाता है। इसकी आवश्यकताएं क्यों पड़ी पृथ्वी पर, ये जो जनन है इसकी आवश्यकताएं क्यों पड़ी? तो समझिएगा, जनन जो है जीवों की निरंतरता को बनाए रखने के लिए जनन की आवश्यकताएं पड़ती है। पृथ्वी पर कोई जो जीव है, बहुत सारे जीव जंतु हैं, हम आसपास भी देखते हैं, हमको कुत्ते दिखाई देते हैं, बिल्ली दिखाई देती है, पक्षी दिखाई देते हैं, दिखाई देते हैं कोयल दिखाई देते हैं हमको, तोता, इतने सारे जीवधारियां हमको दिखाई देते हैं, बहुत सारे जीवधारियां जो हमारी पृथ्वी पर पाई जाती हैं। तो इनको जनन की आवश्यकता क्यों पड़ी है बच्चों? अपने अस्तित्व को बनाए रखने के लिए इन जीवों को जनन की आवश्यकता पड़ी है। ठीक है, समझिएगा, ये जो जीव है, ऐसा आप समझिए, ये मनुष्य की जो प्रजाति आपको आज दिखाई दे रही है, ऐसा क्यों नहीं हुआ कि मनुष्य की जो प्रजाति खत्म हो गई? ऐसा क्यों नहीं हुआ कि कुत्ते की जो प्रजाति हमको आज भी दिखाई देती है वो खत्म क्यों नहीं हुई? जैसा कि आप सभी को पता है बच्चों, जब भी कोई जीव जन्म लेता है उसकी मृत्यु होना तय होती है। मान लो कोई जीव है, जैसे मनुष्य ही एक जीव है, वो आया पृथ्वी पर, उत्पन्न हुआ, पैदा हुआ, तो जो हम हमको तो ऐसा पता ही है, जो जन्म लिया है उसकी मृत्यु होना तय होती है। तो आज भी ये जीव मनुष्य की प्रजाति हमें दिखाई क्यों दे रही है? अन्य जीवों की प्रजाति आज भी हमें दिखाई क्यों दे रही है? हमको पादप की प्रजातियां, है ना, पौधे की अगर हम प्रजातियां देखें, वो आज भी हमें दिखाई देती है, वो क्यों दे रही है? खत्म क्यों नहीं हो गई, नष्ट क्यों नहीं हो गई? तो समझिएगा, जनन ही एक ऐसी विधि होती है जिसके द्वारा जीव अपनी प्रजाति की निरंतरता को बनाए हुए हैं। कंटिन्यूअस ये प्रजातियां चलती रहेंगी, कभी खत्म नहीं होंगी। लेकिन क्या एक जीव जो है, जो उत्पन्न हुआ है, जो आप जिनका जन्म हुआ है, क्या वो खत्म नहीं होंगी? जब वो खत्म हो गई तो नेक्स्ट प्रजाति हमको मनुष्य की दिखाई कैसे दे गई? तो यही प्रक्रिया हम समझेंगे जनन के द्वारा। तो I hope आप लोगों को समझ आ रहा होगा जनन की आवश्यकता क्यों पड़ी है। समझिएगा, जीव जो है जिनको जनन की आवश्यकता पड़ी है, तो ऐसे कुछ ऐसे जीवों में तो होता ही है, साथ में पादपों में भी वो चीजें हमको दिखाई दे रही है। तो किस प्रकार के जीवों में ये चीजें हमको दिखाई देगी और जनन के कितने प्रकार होंगे, इस वीडियो के द्वारा हम समझने का प्रयत्न करेंगे, इस लेक्चर में हम देखेंगे। तो समझिएगा, इसकी हम रूपरेखा की सबसे पहले बात करते हैं कि हमको आखिर पढ़ना क्या है। तो आज हम खत्म करने वाले हैं, क्या पढ़ने वाले हैं, प्रजातियों की निरंतरता क्या होती है, ठीक है, जीवधारियों के प्रमुख लक्षण कौन-कौन से होते हैं, आखिर इनके क्या-क्या कैरेक्टर होते हैं जिसमें जनन की प्रक्रियाएं हो रही है, प्रजनन की कौन-कौन सी विधियां होती है, प्रजनन की कौन-कौन सी विधि होती है। हम देखेंगे इस प्रजनन की विधि को भी हम कितने अलग-अलग भागों में डिवाइड कर दिए हैं। जैसे यहाँ अलैंगिक जनन है, इस अलैंगिक जनन में कौन-कौन सी विधि आपको दिखाई दे रही है, जैसे द्विखंडन है, बीजाणुद्भवन की प्रक्रिया है, कलिकायान है, गैम्यूल निर्माण है, खंडी भवन के बारे में देखेंगे अलैंगिक प्रजनन में, और उसके कायिक जनन कौन-कौन से हैं, उसके अन्य विधि भी कौन-कौन से, यानी कि जनन की प्रक्रिया किन-किन विधियों के द्वारा संपन्न होगी, इसको हम समझने का प्रयत्न करेंगे। क्लियर है? तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं जनन होता क्या चीज है। हम इस टॉपिक के बारे में चर्चा करेंगे बच्चों कि जनन होता क्या चीज है, जीवधारियों के प्रमुख लक्षण क्या होते हैं, ठीक है, अलैंगिक जनन, लैंगिक जनन क्या होती है, आज इतने टॉपिक के बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। क्लियर है? चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपना सेशन, ठीक है। तो समझिए, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, बेस है ये आपका, आधार है। जब भी आप किसी भी बुक को शुरू करते हैं, पहला चैप्टर आप जरूर पढ़िएगा, क्योंकि ये हमारा आधार होता है। जब तक आप पहला चैप्टर शुरुआत नहीं करेंगे, नहीं समझेंगे, आगे के चैप्टर्स आपको समझ नहीं आएंगे, आपको दिक्कतें होंगी। तो इसलिए हम पहला चैप्टर जो है हमारा कक्षा 12वीं का Biology विषय का jivo Mein Janan, तो पहला सेशन जो है हमारा jivo Mein Janan का। चलिए स्टार्ट करते हैं। रिप्रोडक्शन, jivo Mein Janan। आखिर jivo Mein Janan क्या होता है? तो जीव जो होते हैं, एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिसमें जो जीव होते हैं अपने ही समान संतति को उत्पन्न करते हैं, अपने ही जैसे संतति को उत्पन्न करते हैं, यही जनन कहलाता है। हम बिल्ली की बात करें, है ना, तो बिल्ली भी कैसी होती है, अपने ही प्रजाति को वो उत्पन्न करती है, समझिएगा। तो अपने ही जैसे संतति को उत्पन्न करना ही कहलाता है, क्या कहलाता है बच्चों? जनन कहलाता है। इसी को हम जनन कहते हैं। आप देख रहे होंगे यहाँ पर कुछ जीव के बारे में दिया है, जैसे बिल्लियां हैं बहुत सारी, तो ये बिल्ली को ही उत्पन्न कर दी।
अब यहाँ पर देखिए तोता, तोता अपने ही समान जीवों को उत्पन्न कर रहा है, है ना। फ्रेगमेंटेशन ये प्लेनेरिया है, इसमें, इसमें भी अपने समान जीवों को उत्पन्न कर रहे हैं। हाइड्रा की बात करें तो हाइड्रा भी अपने जैसे जीवों को उत्पन्न कर रही है। तो ये प्रक्रियाएं जो कहलाती है जनन की प्रक्रिया, ऐसी प्रक्रिया है बच्चों जिसमें कोई जो जीव होता है, पेरेंट कोशिका होती है, जनक कोशिका होती है, अपने ही समान जीव को क्या करती है, एक नई संतति को उत्पन्न करती है। इसी को हम कहते हैं बच्चों जनन कहते हैं। क्लियर है? तो ये हमारा जनन है। चलिए देखते हैं जनन से रिलेटेड हम कुछ शब्द को ब-, बताने का कोशिश करेंगे, जैसे जीवन अवधि। हम जीवन अवधि के बारे में क्या समझते हैं? जीवन अवधि, ठीक है, लाइफ स्पैन क्या होती है? तो समझिएगा, अलग-अलग जीवों की जीवन जो अवधि होती है अलग-अलग होती है। क्लियर है? जैसे मनुष्य एक जीव है, उनकी जीवन अवधि अलग होगी, किसी अन्य जीवों की जीवन अवधि अलग होगी। समझते हैं कुछ इसके एग्जाम्पल्स के द्वारा। तो यहाँ पर मैंने कुछ जीवों की जीवन अवधि के बारे में बताया है। जैसे देखिए, हमारा प्यारा रोज़ जो हमारे गार्डन में दिखाई देता है कलरफुल, ठीक है, ये जो रोज़ होते हैं, गुलाब जो है, उनकी जो जीवन अवधि जो होती है वो क्या होती है, कितनी होती है? तो समझिएगा 5 से 7 साल तक होती है। इन जीवों की जीवन अवधि कितनी होगी? 5 से 7 साल तक होती है। क्लियर है? अब हम राइस प्लांट की बात करें, राइस प्लांट की जीवन अवधि कितनी होती है? तो होती है बच्चों 3 से 7 मंथ तक। 3 से 7 मंथ तक ही राइस प्लांट की जीवन अवधि होती है। हम बना, बनियान ट्री की बात करते हैं, हमारे बरगद के पेड़ की बात करें जो हमको गांव के किनारे हमको स्पष्ट रूप से दिखाई देती है, ठीक है, वहां पर आप बरगद के पेड़ की अगर जीवन अवधि की बात करें, उनका जीवन अवधि 400 से अधिक वर्ष तक होते हैं, यानी कि वो इतने समय तक क्या होते हैं, जीवित रहते हैं। क्लियर है? हम डॉगी की बात करें, कुत्ते की बात करें, तो इनकी जो जीवन अवधि होगी बच्चों 22 साल तक होगी। कितनी होगी? 22 साल तक होगी। ठीक है, बटरफ्लाई की बात करें तो बटरफ्लाई यानी कि तितली जो होती है उनकी जो जीवन अवधि होती है सिर्फ 1 से 2 वीक, यानी कि 1 से 2 सप्ताह ही वो जीवित रह पाते हैं, उसके बाद उसकी मृत्यु हो जाती है। पैरोट की बात करें, हम पैरोट की, तोते की बात करें, इनकी लाइफ, लाइफ स्पैन जो होती है 140 आपके ईयर्स तक होती है, 140 साल तक ये जीवित रह पाएंगे। क्लियर है?
चलिए हम घोड़े की बात करें, हमारे प्यारे घोड़े की हम बात करते हैं, इसकी जो लाइफ स्पैन होगी वो होगी 40 से 50 साल। 40 से 50 साल तक ही बस वो जीवित रह पाएंगे, देन इसकी इसके बाद मृत्यु हो जाती है। हम क्राउ की बात करते हैं, ठीक है, अब ये जो क्रो होता है 15 साल तक, ठीक है, कौवे की बात करते हैं, ये 15 साल तक ही जीवित रह पाते हैं, उसके बाद इसकी मृत्यु हो जाती है। ठीक, हम गाय की बात करें, जो हमारा गाय है वो 22 साल तक ही जीवित रह पाता है बच्चों। गाय हमारी जो माता है, है ना, जिसको हम लक्ष्मी मानते हैं, वो 22 साल तक ही जीवित रह पाती है, देन उसके बाद उसकी मृत्यु हो जाती है। ठीक है, एलिफेंट, हाथी, हाथी मेरे साथी की अगर हम बात करें तो इनकी जो लाइफ स्पैन होती है वो होती है 50 से 70 साल तक, यानी कि 50 से 70 साल के बाद इसकी जीवन अवधि खत्म हो जाती है। क्रोकोडाइल की हम बात करें, मगरमच्छ की बात करते हैं, तो मगरमच्छ की जीवन अवधि जो होती है 60 साल तक होती है, इसके बाद इसकी मृत्यु हो जाती है, ठीक है, खत्म हो जाते हैं। हम बनाना ट्री की बात करें, केले के पेड़ की बात करें, तो ये जो केला का पेड़ है 2 से 3 साल तक ही जीवित रह पाता है, फिर इसके बाद इसकी मृत्यु हो जाती है। यानी कि हम जीवन अवधि की बात करें, अलग-अलग जीवों में जीवन अवधि अलग-अलग होती है। यानी कि जीवन अवधि जो शब्द आया है क्या होता है, इसको ध्यान से समझिए। जन्म से लेकर प्राकृतिक मृत्यु तक का जो समय होता है, प्राकृतिक मृत्यु तक का समय ही होता है क्या, जीवन अवधि कहलाता है। क्लियर है? जो ज-, हम कहते हैं जन्म लेता है उस इंसान की मृत्यु हो जाती है, उस जीव की मृत्यु हो जाती है, तो ये होता है आपका क्या, जीवन अवधि। तो समझिएगा जनन की विशेषताएं, क्यों इसकी आवश्यकता पड़ी, इसकी आखिर क्या स्पेसिफिक रीजन है, आखिर इसके क्या कैरेक्टर है। ठीक, तो समझिएगा इस प्रजनन की क्रिया में, इस प्रजनन की क्रिया में युग्मकों का निर्माण होता है। वेरी इंपॉर्टेंट चीज है युग्मक का निर्माण होना। जब तक युग्मक का निर्माण नहीं होगा इस प्रक्रिया में, तब तक जनन की प्रक्रिया अधूरी होती है। ठीक है, तो स्पेसिफिक रीजन है इसका, जनन की प्रक्रिया में युग्मक का निर्माण होता है। समझिएगा, युग्मकों का निर्माण होना प्रजनन की एक मुख्य विशेषता होती है। क्लियर है? चलिए और समझते हैं। इस क्रिया के द्वारा नई पीढ़ी का जन्म होता है और अनुवांशिक पीढ़ी जो होती है, सॉरी, अनुवांशिक जो पदार्थ होते हैं पीढ़ी दर पीढ़ी स्थानांतरित होते रहते हैं। अनुवांशिक पदार्थ यानी कि जेनेटिक पदार्थ होते हैं। हमारा जेनेटिक पदार्थ क्या होता है समझिएगा, यानी कि अनुवांशिक पदार्थ जो होता है वो होता है डीएनए।
डीएनए जो होता है हमारा अनुवांशिक पदार्थ होता है। डीएनए जो है हमारा क्या होता है बच्चों? अनुवांशिक पदार्थ होता है, जो कि हमारे क्रोमोसोम पर उपस्थित रहते हैं। यदि हम किसी कोशिका की बात करें बच्चों, इस कोशिका के अंदर न्यूक्लियस होता है, केंद्रक होता है और केंद्रक के अंदर हमारे क्रोमोसोम उपस्थित होते हैं और इसी क्रोमोसोम में डीएनए जो है उपस्थित होता है। क्लियर है? इसी क्रोमोसोम में क्या उपस्थित होता है बच्चों? डीएनए जो है उपस्थित होता है इस प्रकार से, है ना। इसी में क्रोमोसोम में ही डीएनए उपस्थित होते हैं और यही अनुवांशिक पदार्थ कहलाता है, जेनेटिक पदार्थ कहलाता है, जो पीढ़ी दर पीढ़ी स्थानांतरित होते रहते हैं। माता-पिता के जो लक्षण हैं बच्चों में जाते हैं, तो क्यों, किसके कारण वो जा रहे हैं? तो अनुवांशिक पदार्थ के कारण ही माता-पिता के जो लक्षण होते हैं वो आने वाली संतति में पहुंच जाते हैं। समझिएगा। तो यही होता है क्या जी, जो इस क्रिया के द्वारा ही नई पीढ़ी का भी जन्म हो रहा है और अनुवांशिक पदार्थ जो है पीढ़ी दर पीढ़ी स्थानांतरित भी हो रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी। इसकी एक और विशेषता देखते हैं, जीवों की संख्या में इसमें क्या होगी, वृद्धि होती है। जीवों की संख्या क्या होती है, इसकी वृद्धि होती रहती है। ये भी एक इसकी मुख्य विशेषता होती है। इसमें क्या होता है, डीएनए का द्विगुणन होता है। जो हमारा डीएनए है, हमने देखा अभी कि अनुवांशिक पदार्थ है डीएनए, तो इस डीएनए का क्या होगा, रेप्लिकेशन होगा बच्चों। रेप्लिकेशन यानी कि डीएनए का द्विगुणन होता है। एक जो डीएनए है वो दो डीएनए में विभक्त हो जाते हैं। इसको ऐसे देखिएगा, ऐसे समझिए, एक जो हमारा डीएनए है, एक जो हमारा डीएनए है, ये हमारा क्या है, एक डीएनए। समझिए ये एक हमारा डीएनए है, ठीक है। अब यही एक जो डीएनए है दो संतति डीएनए का निर्माण कर देती है, दो डीएनए का निर्माण करेगी, यानी कि एक ये वाला डीएनए हो गया और दूसरा ये वाला डीएनए। एक डीएनए से कितने डीएनए बन गए, दो। इसी को हम कहते हैं डीएनए का रेप्लिकेशन और इसी को कहते हैं डीएनए का द्विगुणन। ठीक है, तो ये हो गई आपकी क्या, डीएनए का द्विगुणन। ये भी वेरी इंपॉर्टेंट, ये भी इसकी मुख्य विशेषताएं होती है। ठीक है, हम बात करते हैं आरएनए और प्रोटीन की और कुछ अन्य रासायनिक पदार्थ की बात करते हैं, तो इनका संश्लेषण होता है इस प्रक्रिया में। क्या होगा बच्चों, इनका संश्लेषण होता है इस प्रक्रिया के द्वारा। क्लियर है? इस प्रक्रिया के द्वारा क्या होगा, आपके प्रोटीन का निर्माण होगा, आपके आरएनए का निर्माण होता है। तो इस प्रकार से आप देखें इसकी विशेषता क्या हो गई कि हमने देखा कि इसमें युग्मकों का निर्माण हुआ, अनुवांशिक पीढ़ी जो है एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी स्थानांतरित हो रहे हैं, इसमें कोशिका का विभाजन संभव होगा। वेरी इंपॉर्टेंट, कोशिका का विभाजन इसमें मुख्य रोल प्ले करने वाला है। अब किस प्रकार से ये कोशिका का विभाजन होगा बच्चों, देखिएगा, समझिए ऐसे। ये जो हमारी एक कोशिका है, ये हमारी एक कोशिका है। अब ये जो कोशिका जो है, या तो वो समसूत्री विभाजन करेगा या तो वो अर्धसूत्री विभाजन करेगा। क्लियर है? इसमें कोशिका का विभाजन होगा, जब युग्मक बनते हैं तो अर्धसूत्री का विभाजन होता है, अर्धसूत्री विभाजन होता है युग्मक बनने के दौरान। तो यहाँ पर कोशिका का विभाजन होगा, एक कोशिका से दो कोशिकाओं का निर्माण हो जाएगा। तो इस प्रकार कोशिका का विभाजन भी इसकी मुख्य विशेषता होती है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं इसके लाभ के बारे में। तो हमने देखा प्रजाति की निरंतरता को बनाए रखने के लिए जनन की आवश्यकता होती है। इसके इंपॉर्टेंट लाभ हैं जीवों की निरंतरता को बनाए रखना। जैसे मनुष्य की प्रजाति मनुष्य को ही बना रही है, अन्य जीवों की प्रजाति अन्य जीवों को ही बना रही है, तो पृथ्वी पर आज भी ये अस्तित्व में बने हुए हैं। तो इसलिए ये जीवों की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए, जीवों की निरंतरता को बनाए रखने के लिए जनन की आवश्यकता होती है। समझते हैं कैसे? तो प्रजाति की निरंतरता को बनाए रखना, जो जो जीव होते हैं, जनन की प्रक्रिया के क्या लाभ हुए, तो प्रजाति की निरंतरता को बनाए रखने के लिए लाभ हुए। यानी कि प्रजनन के कारण ही प्रजाति अब तक निरंतरता में बनी हुई है, विलुप्त अभी भी नहीं है। आज भी हमको अनेक जीव दिखाई देते हैं। क्लियर है? प्रतिस्थापन की बात करें, रिप्लेसमेंट की हम बात करें, तो प्रजनन के कारण ही जीवों जैसे रोग, जीर्णता, आयु वृद्धि, इन इसके बारे में थोड़ा ध्यान रखिएगा। रोग जो है, जीर्णता जो है, आयु है, वृद्धि जो है, ये जो जब भी नई प्रजाति आती है तो नई प्रजाति जो है मृत जीवों को रिप्लेस कर देती है, यानी कि वहां से प्रतिस्थापित कर देती है और उसकी जगह पर क्या जाते हैं, नए जीव आ जाते हैं। क्लियर है? यही कहलाती है क्या, प्रतिस्थापन की प्रक्रियाएं। क्लियर है? हम देखते हैं जीवे सॉरी जीवों का अस्तित्व को बनाए रखना, यानी कि हमने अभी जस्ट कहा जीवों के अस्तित्व को बनाए रखने के लिए जनन की आवश्यकता होती है। वो आज भी अपने जीव जो है, अपने जीवन को सुरक्षित रखे हुए हैं। इनकी वंश जो है अब तक खत्म नहीं हो गई, वंश अब भी चल रही है। मनुष्यों का वंश देखिए, आज भी हमारे दादा परदादा है ना। तो ये जो सिस्टम चल रहा है तो ये क्यों चल रहा है? अपनी वंश को ये निरंतर बनाए हुए हैं, इसलिए भी प्रजनन की आवश्यकता हो रही है। क्लियर है? विभिन्नताएं की बात करते हैं हम, विभिन्नताएं वेरिएशन की बात करें तो जब भी जीवधारियों में विभिन्नताएं आती है तो नए गुण वाले जीव बनते जाते हैं, नए जीव वाले जो जीव होंगे वो बनते जाएंगे बच्चों, ठीक है। जैसे हमारे माता पिता हैं, उनकी हम संतानें हैं, तो हम क्या हूबहू उनके जैसे दिख रहे हैं? हम में एक नए प्रकार के लक्षण दिखाई देते हैं। कुछ ऐसे जीव जो होंगे उन्हीं के समान भी दिखाई देंगे। हम पढ़ेंगे आगे जनन की विधियों के बारे में, तब हम समझेंगे इसके बारे में। क्लियर है? तो हमने देखा कि प्रजनन क्या होती है, कैसे इनके प्रकार होते हैं और ये जो प्रजनन है इनके क्या लाभ हुए, इनकी विशेषताएं क्या थी। अब देखते हैं कि प्रजनन के कितने प्रकार होते हैं। तो मुख्यतः अगर देखें तो प्रजनन के तीन प्रकार होते हैं, अलैंगिक जनन, लैंगिक जनन और कायिक प्रवर्धन। ये तीन मुख्यतः प्रकार होते हैं, ठीक है। तो अलैंगिक जनन और लैंगिक जनन के बारे में हम स्पष्ट रूप से बात करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। तो आज के लिए, आज के लेक्चर में इतना ही। आप इसको पढ़िए, आप समझिए, यदि कोई दिक्कतें होंगी तो हम अपने लाइव सेशन में आपसे जुड़ेंगे और आपके प्रश्नों का उत्तर देंगे, ठीक है। चलिए, थैंक यू।